लोगों को इस बात के लिए बाध्य कर रही हैं कि वो उनके पक्ष में बोट डाले अब पैसे का भी खेल हो रहा है या आने वाले दिनों में ये दिशा तै करेगा कि भारत में प्रजातंत्र बचेगा या धिर धिर करके समप्त हो जाएगा मुझे खुशी है कि आज के दिन आप लोग यहाँ पर आए मेरे उमिद्वारी के बारे में बात करने के लिए ये चुनाओ मैंने बार-बार जोड़ दे के कहा है कि बहुत महत्रपुर्ण है क्योंकि आने वाले दिनों में ये दिशा तै करेगा कि भारत में प्रजातंत्र बचेगा या धिर धिर करके समप्त हो जाएगा अभी तक जितने संकेत मिल रहे हैं उससे यही लग रहा है कि हम समाप्ति की और बढ़ रहे हैं और इसलिए पूरे देश में घूम कर और मीडिया के माध्यम से और भी जितने माध्यम उपलब्द से उनके माध्यम से मैंने पूरे देश में ये संदेश देने का प्रयास किया है कि ये राश्पती का चुनाओ क्यों इतना महतुपुर मैं एक political लड़ाई ही नहीं लड़ा हूं आप सब जानते हैं कि मैं सरकारी एजन्सियों के खिला भी लड़ाई लड़ा हूं इसमें सरकारी एजन्सियां बहुत सक्रिय हो गई हैं और राजनायतिक दलों में तोड़फोड करवाने का काम कर रही हैं लोगों को इस बात के डाले और पैसे का भी खेल हो रहा है अब आज वोटिंग हो रही है मैं सारे मद्दाताओं से अपील करना चाहता हूं कि वो अपनी अंतरात्मा की आवाज सुने यह वोट जैसा आप जानते हैं इसमें पार्टी का विप नहीं जारी होता है और इसमें सिक्रेट बैलट होता है तो इसलिए हर किसे से उमीद की जाती है कि अपने विवेक अनुसार इसमें वोट डालेंगे मैं उमीद करता हूं कि जितने मद्दाता हैं पूरे देश में वो अपने विवेक का इस्तमाल करेंगे और प्रजातंत्र को बचाने के लिए मेरे पक्ष मे अपना बोट कास्ट करेंगे धन्यवाद